नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की श्रृंखला के अंतर्गत आज हम लोग कवर करने वाले हैं सैयद वंश से जुड़े इसके most important top twenty MCQs जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सेलेक्टिव और मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में, बलबन के काल में, अलाउद्दीन खिलजी के काल में या फिर नसरुद्दीन मोहम्मद शाह के शासनकाल में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number D, Nasruddin Mohammad Shah के शासनकाल में तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तैमूर लंग ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? तेरह सौ अट्ठानबे में, चौदह सौ बारह में, तेरह सौ चौरानबे में या फिर चौदह सौ चौदह ईस्वी में? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों, तैमूर लंग ने भारत पर तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में आक्रमण किया था। थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश की स्थापना किसने की थी? महमूद शाह ने, खिज्र खां ने, मुबारक शाह ने या फिर बहलोल लोदी ने? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B, Khizr Khan ने सैयद वंश की स्थापना की थी। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सैयद वंश की स्थापना दोस्तों खिज्र खां ने की थी, लेकिन किस वर्ष? चौदह सौ चौवन में, चौदह सौ चौदह में, चौदह सौ पंद्रह में या फिर चौदह सौ सोलह में? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B, Khizr Khan ने चौदह सौ चौदह ईस्वी में सैयद वंश की स्थापना की थी। फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? मुबारक शाह, अलाउद्दीन आराम शाह, खिज्र खां या फिर महमूद शाह? खिज्र खां तो दोस्तों इसका संस्थापक यानी कि प्रथम शासक था, तो इस प्रकार सी तो ऑप्शन नहीं होगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, अलाउद्दीन आराम शाह सैयद वंश का अंतिम शासक था। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि याह्या बिन अहमद सरहिंदी किस पुस्तक के रचयिता हैं? तो दोस्तों तारीख़ फिरोज शाही के, तारीख़ मुबारक शाही के, अकबरनामा के या फिर फुतुहात ए जहांदारी के। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, तारीख़ मुबारक शाही के रचनाकार हैं Yahya bin Ahmad Sirhindi. Seven number question है हमारा कि सर्वप्रथम खिज्र खां को किस प्रांत की सूबेदारी मिली थी? मुल्तान की, लाहौर की, पंजाब की या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मुल्तान की सूबेदारी खिज्र खां को सबसे पहले प्रदान हुई थी। किसने दी थी? तो तैमूर लंग ने, क्योंकि तैमूर लंग का साथ दोस्तों दिया था खिज्र खां ने भारत पर आक्रमण करते समय।
एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुबारक शाह ने किस नगर का निर्माण करवाया था? आगरा का, सिकंदराबाद का, फिरोजाबाद का या फिर मुबारकाबाद का? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों मुबारकाबाद नगर की स्थापना मुबारक शाह ने की थी। नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि याहिया बिन अहमद सरहिंदी किसके दरबारी थे? मुबारक शाह के, खिज्र खां के, मोहम्मद शाह के या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A, Mubarak Shah के दरबारी कवि थे याहिया बिन अहमद सरहिंदी और इनकी प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम है तारीख मुबारक शाही। टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि खिज्र खां ने कौन सी उपाधि धारण की थी? सुल्तान की, उलूग खां की, रैयत आला की या फिर गाजी की? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों, खिज्र खां ने रैयत आला की उपाधि धारण की थी। इलेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि खिज्र खां को रैयत आला की उपाधि किसने दी थी? बहलोल लोदी ने, तैमूर लंग ने, मुबारक शाह ने या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B, Taimur Lang ने रैयत आला की उपाधि खिज्र खां को दी थी। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश के शासकों ने किस वंश को समाप्त कर दिल्ली पर शासन किया? लोदी वंश को, तुगलक वंश को, गुलाम वंश को या फिर खिलजी वंश को? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों तुगलक वंश के अंतिम शासक नसरुद्दीन मोहम्मद शाह को पराजित करके खिज्र खां ने सैयद वंश की स्थापना की थी। इस प्रकार दोस्तों सैयद वंश के शासक खिज्र खां ने तुगलक वंश को समाप्त कर सैयद वंश की स्थापना की थी। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खां किसके सेनापति थे? तैमूर लंग के, चंगेज खान के, बहलोल लोदी के या फिर आराम शाह के? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number A, Khizr Khan Taimur Lang के सेनापति थे। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश की समाप्ति के बाद दिल्ली पर किस वंश का शासन स्थापित हुआ? तुगलक वंश का, गुलाम वंश का, खिलजी वंश का या फिर लोदी वंश का? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लोदी वंश स्टार्ट हुआ था सैयद वंश के बाद। सैयद वंश के अंतिम शासक राम शाह को पराजित करके दोस्तों बहलोल लोदी ने लोदी वंश की स्थापना की थी। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तैमूर के प्रतिनिधि के रूप में खिज्र खां ने दिल्ली की सत्ता किससे प्राप्त की? बहलोल लोदी से, दौलत खां लोदी से, आराम शाह से या फिर नसरुद्दीन महमूद से? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B, Daulat Khan को पराजित करके खिज्र खां ने सैयद वंश की नींव डाली और सही दिल्ली पर सैयद वंश की स्थापना की। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि खिज्र खां ने सिक्कों पर किसका नाम खुदवाया?
गाजी का, खलीफा का, तुगलक शासकों का या फिर गाजी का। इस प्रश्न के संदर्भ में देखें तो दोस्तों खिज्र खां ने कोई भी नाम सिक्कों पर अंकित नहीं करवाया था। जो नाम पहले चल रहे थे वही नाम अंकित थे। तो पहला कौन सा वंश था सैयद वंश के पहले? तुगलक वंश। तो तुगलक वंश के शासकों का ही नाम अंकित था। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तुगलक वंश के शासकों का। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि खिज्र खां की मृत्यु के बाद राजगद्दी पर कौन बैठा? मोहम्मद शाह, मुबारक शाह, आराम शाह या फिर सिकंदर लोदी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option number B, Mubarak Shah Khizr Khan का पुत्र खिज्र खां की मृत्यु के बाद शासक बना था। एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश में कितने शासक थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, चार शासक। कौन कौन से? तो खिज्र खां, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह और आराम शाह। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश के अंतिम शासक आराम शाह की मृत्यु के बाद दिल्ली की राजगद्दी पर कौन बैठा? सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, बहलोल लोदी या फिर मुबारक शाह। जैसा कि दोस्तों अभी मैंने बताया कि बहलोल लोदी आराम शाह को पराजित करके दिल्ली का सुल्तान बना था, तो आराम शाह के बाद राजगद्दी पर कौन बैठा? बहलोल लोदी। और बहलोल लोदी ने दोस्तों लोदी वंश की नींव डाली थी। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि सैयद वंश के शासक मोहम्मद शाह ने बहलोल लोदी को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? सुल्तान की, गाजी की, रैयत आला की या फिर खाने खाना की? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, खाने खाना की उपाधि मोहम्मद शाह ने बहलोल लोदी को प्रदान की थी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस वीडियो कंटेंट की PDF आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.